नमस्कार दोस्तों, Angel Broking के इस पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। क्या आपने Penny Stocks के बारे में सुना है कभी? online trading की शुरुआत के बाद Stock Markets सभी तरह के इन्वेस्टर्स के लिए बहुत एक्सेसिबल हो गया है। छोटे से छोटे और बड़े से बड़े अमाउंट को इन्वेस्ट करके ग्रोथ देखने के लिए Stock Market एक आइडियल जगह है। Penny Stocks एक बहुत ही इंटरेस्टिंग अपॉर्चुनिटी प्रेजेंट करते हैं, क्योंकि ये Stocks टिपिकली एकदम लो प्राइसेस पे ऑफर किए जाते हैं, डर्ट चीप। लेकिन इनमें इन्वेस्ट करने का क्या फायदा है? आइए आज हम देखते हैं कि Penny Stocks में इन्वेस्ट करने के क्या बेनिफिट्स हैं और इनसे किस तरह के रिस्क्स एसोसिएटेड होते हैं। तो चलिए देखते हैं Penny Stocks आपके लिए इन्वेस्ट करने के लिए एक उचित चॉइस है या नहीं। तो Penny Stocks क्या होते हैं, इससे पहले क्या आप जानते हैं कि पेनी का मतलब क्या होता है? पेनी यूएस डॉलर का हंड्रेड हिस्सा होता है, यानी कि एक सेंट। जैसे अगर रुपए के कॉन्टेक्स्ट में आपको बोलूं तो एक पैसा होता है। इसीलिए Penny Stocks को इस नाम से बुलाया जाता है क्योंकि इनके शेयर प्राइस बहुत लो होते हैं। इसी से बात आगे लेके जाते हैं कि होते क्या हैं ये Penny Stocks। तो Penny Stocks जनरली छोटी कंपनियों के Stocks को बोला जाता है। इनका ना केवल शेयर प्राइस लो होता है बल्कि इन कंपनीज का जो Market कैपिटलाइजेशन है वो भी लो होता है। इंडियन Market में Penny Stocks ज्यादातर दस रुपए से कम पर प्राइस्ड होते हैं। इन Stocks को Market कैपिटलाइजेशन के बेसिस पर भी नेम किया जाता है, इसीलिए इनको nano cap stocks, micro cap stocks और स्मॉल कैप Stocks भी बोलते हैं। क्या आप ये बात जानते थे कि NSE और BSE पर Stocks को उनके Market कैप के हिसाब से ही लिस्ट किया जाता है? दैट्स वाई ये जो Penny Stocks हैं ज्यादातर एंड में लिस्टेड होते हैं और कुछ-कुछ Penny Stocks तो आपको केवल छोटे Stock एक्सचेंजेस पर ही मिलेंगे। चलिए आगे चलते हैं और जानते हैं कि Penny Stocks के फीचर्स क्या होते हैं एक छोटी सी ब्रीफ में। लो प्राइसेस के अलावा Penny Stocks के और भी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इंडियन कॉन्टेक्स्ट में Stocks का Market कैपिटलाइजेशन 50 से 100 करोड़ से कम होता है। For various reasons penny stocks की लिक्विडिटी बहुत लो होती है। ये Stocks पॉपुलर नहीं होते। एज अ रिजल्ट इनको खरीदने वाले इन्वेस्टर्स की संख्या भी कम होती है। इसका तीसरा क्रूशियल फीचर होता है इसकी अनप्रिडिक्टेबिलिटी। वैसे तो सभी Stocks के साथ कोई ना कोई अमाउंट ऑफ रिस्क तो एसोसिएटेड होता ही है, लेकिन Penny Stocks के प्राइसेस को प्रिडिक्ट करना काफी डिफिकल्ट होता है क्योंकि इनका मूवमेंट थोड़ा अनसर्टन होता है। पर Penny Stocks का एक ध्यान रखने वाला फीचर यह होता है इनका risk and return profile. Although ये हाई रिस्क इन्वेस्टमेंट माने जाते हैं, कभी-कभी इनसे मिलने वाले रिटर्न्स अच्छे हो सकते हैं।
इसका कारण यह है कि they are very sensitive to market movements. Penny stocks के फीचर्स समझने के बाद आइए जानते हैं कि Penny Stocks में इन्वेस्ट करने के बेनिफिट्स और रिस्क्स क्या हैं। नहीं तो इतना सब जानकर क्या फायदा है ना? तो सबसे पहले Penny Stocks में इन्वेस्ट करने के लिए आपको बड़े कैपिटल की जरूरत नहीं होती, because इनकी प्राइस पर शेयर लो होती है। आप अपने कैपिटल अमाउंट का एक छोटा सा हिस्सा Penny Stocks में इन्वेस्ट करने के लिए डेडिकेट कर सकते हो। दूसरा पॉइंट, Penny Stocks आपके पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर सकता है। कई इन्वेस्टर्स बोलते हैं कि Penny Stocks में इन्वेस्ट करके कोई फायदा नहीं है, इनसे कोई रिटर्न नहीं मिलते, लेकिन थोड़ी सी Market रिसर्च करके आप सूटेबल Penny Stocks ढूंढ सकते हो अपने पोर्टफोलियो में इंक्लूड करने के लिए। इसके साथ तीसरा पॉइंट ये होता है, Penny Stocks में मूवमेंट देखने के लिए आपको सालों का इंतजार नहीं करना पड़ता है। इनके प्राइसेस में राइज और फॉल कुछ ही दिनों में देखने को मिल जाता है। तभी तो दोस्तों इनको हाई वॉलेटिलिटी इन्वेस्टमेंट माना जाता है। तो अगर इतने सारे फायदे हैं Penny Stocks में इन्वेस्ट करने के, तो रिस्क्स क्या हैं? आइए देखते हैं। सबसे पहली प्रॉब्लम यह होती है, Penny Stocks में इन्वेस्ट करने के लिए आपको एडिक्वेट इंफॉर्मेशन मिलना थोड़ा सा मुश्किल होता है। ज्यादातर एक्सपीरियंस्ड इन्वेस्टर्स तो ठीक तरह से रिसर्च करने के बाद किसी Stocks में इन्वेस्ट करते हैं, है ना? और यही सलाह हम आपको देते हैं कि किसी भी Stock में इन्वेस्ट करने से पहले उसमें अच्छे से रिसर्च करिए। लेकिन Penny Stocks के साथ ये अक्सर पॉसिबल नहीं हो पाता है। इनकी परफॉर्मेंस की हिस्ट्री अवेलेबल नहीं होती है और फाइनेंशियल ग्रोथ वगैरह पर इंफॉर्मेशन ढूंढना भी थोड़ा डिफिकल्ट होता है। और तो और ये जो दूसरी रिस्क है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Penny Stocks एक स्कैम का हिस्सा भी हो सकते हैं। इनको usually pump and dump scheme बोला जाता है। इसमें कोई एक पार्टी किसी शेयर की बहुत सारी वॉल्यूम खरीद लेती है। जब प्राइसेस बढ़ती हैं तो बाकी के इन्वेस्टर्स इन Stocks की तरफ भागते हैं और जब इन्वेस्टमेंट मिलता है तो हाई प्राइसेस पे इन Stocks को वो पार्टी एकदम से बेच देती है। तो just like everything in the stock market, अगर आप Penny Stocks में भी इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं, अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करने की सोच रहे हैं विद Penny Stocks, तो ठीक से रिसर्च करने के बाद ही आप इसमें इन्वेस्ट करिएगा, नहीं तो आप भी ऐसे ही किसी स्कैम का हिस्सा बन सकते हो। तो इन अ क्विक समरी, आज के पॉडकास्ट में हमने जाना कि Penny Stocks में आपको बड़े प्रॉफिट्स भी हो सकते हैं और उतने ही बड़े लॉसेस भी हो सकते हैं। ये शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए एक बढ़िया ऑप्शन है, लेकिन लो लिक्विडिटी के कारण इनको सेल करना थोड़ा मुश्किल भी हो सकता है। और सतर्क रहने वाली बात यह कि कई सारे Penny Stocks स्कैम्स भी होते हैं, तो please be on the lookout, अपनी रिसर्च ठीक से करिए और उसके बाद ही इनमें इन्वेस्ट करिए। अगर आप किसी भी लिस्टिंग के बारे में थोड़े भी सस्पिशियस रहते हो तो इनसे दूर ही रहने में भलाई है। पर Angel Broking के इस पॉडकास्ट से दूर मत रहिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ, उनको भी ज्ञान बांटिए क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए। मिलेंगे फिर से एक नए पॉडकास्ट के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए Angel Broking ऐप डाउनलोड करिए और अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी शुरू करिए। Happy investing.